हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं सब? मैं आशा करती हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, हैप्पी होंगे, हेल्दी होंगे और मज़े में होंगे। और ये देखिए मेरे कल के कपड़े अभी भी पड़े हैं और आज जो है पड़ रही है बहुत ज़्यादा धुंध, बहुत ज़्यादा जो है फॉग पड़ रही है चारों तरफ, बहुत हल्का हल्का दिख रहा है। बहुत ज़्यादा जो है आज ठंड हो रखी है और अभी सात बज रहे हैं। और हमारी गुलदौरी में देखो कितने सुंदर फूल खिले हैं। ये देखिए, ये जो है फूल बहुत ही सुंदर खिले हैं, मुझे ये बहुत अच्छे लगते हैं। और ये फूल चलते भी लंबे टाइम तक हैं, एक बार खिलते हैं तो फिर महीने भर खिले रहते हैं। और हमारा डुग्गू घूम फिर के आ चुका है बाहर से और फिर आ गया है मेरे पीछे पीछे छत पे। मेरे पीछे पीछे क्या आया, ये मुझे लेकर के आया है ऊपर जो है बैठने के लिए, लेकिन अभी जो है बहुत ज़्यादा ठंड है।
हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं सब? और आज का मौसम देखो कितना ठंडा है, बिल्कुल जो है धुंध पड़ रही है। और हमारा टुकू पाइप चाट रहा है ठंड में, स्टील वाली ओस पी रहा है। भूख लगी है। और अभी जो है सुबह के बज गए हैं सात, सात बजे का टाइम है, सात बजे ही होंगे पूरे, कम भी हो सकते हैं एक दो मिनट या फिर ज़्यादा भी। सात बजे और कितना ज़्यादा कोहरा पड़ रहा है, धुंध पड़ रही है। और मैं आई थी थोड़ा सा ऊपर, लेकिन यहाँ से जो है बिल्कुल ठंड लग रही है। ये लेके आया था मुझे ऊपर, इसको ऊपर बैठना है, घूमना है। देखो अभी मुझे देख रहा है कि मम्मी आएगी तो ऊपर चलेगी। ये देखो ये खड़ा है, इतना ढीठ है, ये यहीं पे खड़ा रहता है। और इसके साथ जब ऊपर जाओगे तो ये ऊपर जाएगा। ये दिन में जाता है लेकिन सुबह शाम बहुत डरता है अकेले। देखो मुझे देख रहा है कि मैं ऊपर आऊँ तब ये जाए, ऐसे ही देखता रहता है खड़े होके। तो ये लेके आया था इसको खींच के, चादर को खींचता है मुंह में दबा के कि चलो ऊपर, लेकिन मैं नहीं जाऊंगी, मैं नीचे वाले काम करूंगी। सीटी मार रहा है, देख सीटी मार रहा है ऊपर से कि मम्मी आए फिर जाओ। देख वो खड़ा है, ये सीटी मार रहा है कि तुम ऊपर चलो। हम ऊपर चलेंगे फिर इसका दद्दू का टिफ़िन कौन बनाएगा? स्कूल जा रहा है आर्यन, इसका टिफ़िन बनाना है, तो इसका मुझे जो है पराठे बनाऊंगी जाके। और ये देखो सीटी मार रहा है कि कोई ऊपर आए तो मैं ऊपर बैठूँ वहाँ पे जीने पे। नीचे आओ, ठंड बहुत है, आ जाओ। देखो धुंध कितनी पड़ रही, कोहरा पड़ रहा, कुछ भी नहीं दिख रहा है, बहुत ठंड है, बहुत ज़्यादा ठंड है भाई। अब तो आज तो और भी ज़्यादा है, धुंध पड़ रही है। पराठा बना दे, हलवा खाइएगा? हलवा भी रखा है गरम करके। हाँ अच्छा, परेशान हो गए हलवा खा के, नहीं मिलता है तो बनाती नहीं हो कुछ भी, कुछ बढ़िया नहीं बनाती हो, रोज़ दाल रोटी बनती है। और अब कल बनाया था तो खा के दो दिन परेशान हो गए। कल खाया भी इसने करीब पाँच छः बार, थोड़ा थोड़ा करके कटोरियों में, ये बहुत खाता है मीठा। पैर ना मारो उसके।
और अभी जो है आ गई हूँ नीचे, तो आपके साथ में आज मैं अपना सुबह का morning routine शेयर कर रही हूँ। और नीचे आकर के यहाँ पर मैंने बेटे के लिए पास्ता रखा है। उसको मैं छत पे बोल रही थी कि पराठे बना दूँ, जो जीरा वाले आलू होते हैं वो काट के और पराठे बना दूँ, लेकिन उसको जो है नहीं खाने हैं। बच्चों का मन होता है और जैसे मैं बना भी दूँ अपने मन से तो फिर वो गुस्सा करके चला जाएगा, नहीं खाएगा। इस वजह से मैंने उसके लिए थोड़ा सा यहाँ पे पास्ता रख दिया है और साथ में पास्ते में मैंने थोड़े से जो है मटर के दाने डाल दिए हैं। पास्ता देखो हेल्दी तो नहीं होता है, लेकिन इस तरीके से आप सब्जियाँ डाल करके बना सकते हैं तो हेल्दी हो जाता है। इसमें आप थोड़ी सी गाजर जो है डाल सकते हैं जब आप मसाले फ्राई करें, प्याज वगैरह, पत्ता गोभी भी डाल सकते हैं, शिमला मिर्च, मटर मैंने डाल दी पानी में इसलिए ताकि थोड़ी सी जो है पानी के साथ में उबल करके पक जाएगी। और यहाँ पर जो है प्याज टमाटर का मसाला मैंने चॉपर में चॉप कर लिया है बारीक बारीक, और उसके बाद उसको जो है तड़का लगा दिया है। तो इस तरीके से जब भी आप जो है बच्चों को बनाएं कुछ भी पास्ता माइक्रोनी, तो उसमें आप ढेर सारी सब्जियां भी डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने प्याज टमाटर डाला, हरी मिर्च और मटर डाली है। और इसके साथ में जैसे आप गाजर भी फ्राई कर सकते हैं बारीक बारीक काट के, पत्ता गोभी भी डाल सकते हैं और शिमला मिर्च भी डाल सकते हैं, जो भी बच्चों को पसंद हो। तो हेल्दी बन जाती है जो सुबह सुबह का ये नाश्ता होता है। यहाँ पर मैंने कुछ दाने जो है मटर के ही डाल दिए हैं। तो यहाँ पे जो है पास्ता बन गया है। और ये देखिए इस तरीके के पाउच हमारे बच्चे जब भी बाहर से कुछ लेकर आते हैं खाने के लिए तो ये पाउच ज़रूर मिलते हैं आजकल सॉस के, तो बच्चे तो यूज़ नहीं करते हैं, ऐसे इधर उधर रख देते हैं। तो मैं उनको रख लेती हूँ और ऐसे ही मैं यूज़ कर लेती हूँ। जब भी मैगी, माइक्रोनी, पास्ता कुछ भी बनता है घर में तो उन्हीं में जो है ये पड़ जाते हैं। और यहाँ पर जो है बेटे के लिए प्लेट लगा दी है, उसके बाद उसका टिफ़िन भी लगा दिया है और साथ में मैंने थोड़ा सा यहाँ पर उसको गाजर का हलवा भी रख दिया है। कल बनाया था, सारा जो है ख़त्म हो गया, डोंगे भर का था, लेकिन अभी जो है यहाँ पर थोड़ा सा बच गया है तो उसको मैंने दे दिया है, उसको बहुत पसंद है। तो यहाँ पर थोड़ा सा मैंने उसको छोटे से टिफ़िन में करके रख दिया है। और फिर उसके बाद पूरे घर के जो काम होते हैं साफ़ सफाई के, वो मैंने कर लिए हैं। आज मैंने अपना क्लीनिंग रूटीन शेयर नहीं किया, रोज़ रोज़ जो है नहीं अच्छा लगता है। तो अभी जो है बिस्तर वगैरह सब कुछ रख के झाड़ू लगाई पूरे घर में, फिर पूरे घर में अच्छे से पोंछा मार के नहा चुकी हूँ। और यहाँ पर मैंने मंगाए थे इनसे, अभी जो है टाइम हो रहा है दस बज रहे हैं। तो ये गए थे बैंक की तरफ, तो मैंने बोला कि चलो कुछ खाने के लिए आज ले आना। तो ये मिर्च के पकौड़े और ब्रेड के पकौड़े लेकर के आए हैं।
और ये मैं ही मंगाती हूँ, मेरे घर में कम आते हैं, जब भी कभी महीने डेढ़ महीने में मेरा मन करता है तो मैं मंगाती हूँ। वैसे हमारे घर में जो बाहर का तला भुना है बहुत कम खाते हैं लोग। तो यहाँ पे मैंने जो है चाय बना ली है और अभी जो है बच्चे तो चले गए हैं स्कूल, लेकिन पापा जी हैं, मैं हूँ, ये हैं, तो फिर हमने यहाँ पे जो है अपने तीनों के लिए चाय बनाई है। और पकौड़े जो है उसके <laughs> मैंने जो है टुकड़े कर दिए हैं, छोटे-छोटे टुकड़े करके फिर जो है चटनी डाल के रख दिया है। और पापा जी को दे कर के आई हूँ, उन्हें जो है इनको भी दे दिया है दुकान में। और मैं आ गई हूँ यहाँ पर किचन के बाहर। तो फिर अब जो है मैं और मेरा डुग्गू जो है खाएंगे। जब से डुग्गू आया है तो मैं चाय भी पीती हूँ तो वो भी डुग्गू जो है पास में बैठता है, उसको लगता है कि कुछ खाऊंगी तो इसको दूंगी। तो यहाँ पर मैंने जो पकौड़ियाँ हैं उनका सिर्फ बेसन बेसन मैंने दिया है, क्योंकि मिर्च जो है बहुत जो है तीखी थी, बहुत कड़वी थी। तो इसको मैंने ऊपर का जो बेसन होता है वो निकाल निकाल के इसको खिला दिया है। और ये देखो यहाँ पे खा भी रहा है बैठ के। और अभी इसको मैं बता रही थी कि ख़त्म हो गया है कटोरी, जब इसको मैंने खाली दिखाई तब जाके इसको कहीं तसल्ली हुई। फिर भी जो है ये सूंघ रहा है प्लेट, मेरा मुंह सूंघ रहा है कि अभी जो है और मिलेगा खाने के लिए। और जब ये मार्केट गए थे तो फिर सुबह जो है गुड़ भी लेके आए थे, जैगवरी, जिसको यहाँ पर मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में कर दिया है, पॉलीथीन में ही कर दिया। मैंने सोचा क्यों पहले कोई जो है प्लेट में पलटूँ, फिर जो है प्लेट भी गंदी होगी। तो पॉलीथीन में बड़े ही आराम से धीरे-धीरे जो है छोटे-छोटे टुकड़े कर दिए हैं कि पॉलीथीन भी ना फटे और टुकड़े हो जाएं। तो यहाँ पर टुकड़े करके मैंने डिब्बे में भर के रख दी है। और हमारे यहाँ पे गुड़ जो है बहुत जो है खाई जाती है सर्दियों में। और टुकड़े मैंने छोटे-छोटे कर दिए हैं ताकि जिसको जितना साइज़ का चाहिए वो उतने साइज़ का उठा लें। और गुड़ मैंने इसलिए मंगाई है ताकि जो है मैं एक दो दिन में गजक पट्टी जो होती है मूंगफली और तिल की, वो भी बनाने वाली हूँ। और आज का जो है ब्लॉग बस दो घंटे का है, तो आप सबके साथ में शेयर किया। इसके साथ ही अभी जो इस वाली वीडियो का यहाँ पर एंड भी कर रही हूँ। तो मिलते हैं दोस्तों नई वीडियो में नए ब्लॉग में, तब तक के लिए bye bye and take care.